राजस्थान विदानसभा चुनाव में 2023 को लेकर 60 बजार क्या कुछ कह रहा है 60 बजार की सुत्रों की अगर माने तो जिस प्रकार से लगातार जो है ओपिनियन पोल सर्वे आया उसी के साथ बताया जा रहा है भी 60 बजार हमारी सुत्र ये बता रहे हैं भी 60 बजार भी उसका भी एक सर्वे आ चुका है और उस सर्वे में जो है उसने क्या कुछ बताया यानि ये सर्वे जा रहा है लेकिन फिलाल इस सर्वे में जिस परकार से आंकड़े दिये गए हैं आप इस फुरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा इसमें सारी चीजे होंगी भी कौन सी पार्टी को किस विदानसभा सीट से जो है विजाई हो रही और किस जिले से कितनी सीटे जो है वो कौन सी पार्टी ले कर जाएगी और कॉंग्रेस और बिजेपी में आकरी में हम आपको वो टोटल आंकड़ा दिखाएंगे ब्याकर में सरकार किसकी बन रही है तमाम चीजें आप देखने के लिए इस चैनल पे बने रही है और हाँ अगर चैनल पे ने हो तो बेल आइकट का बटन दबादे हो सबस्क्राइब जरूर कर दे ताकि आपको हर अपडेट मिलते रहें वहीं अगर मैं दूसरे संभाग बीकानेर संभाग की बात करूँ तो बीकानेर संभाग में भी चार जिले हैं फिलहाल और अठारा क्रीबन सीटे हैं और अठारा सीटों और चार जिलों के अगर बात करूँ तो इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के खाते में 60 बजार जो है 6-8 सीटे दिखा रहा है और वहीं अगर BJP की बात करूँ तो 9-11 सीटे जो है वो 60 बजार BJP की दिखा रहा है यहां पर भी बिकानेर संभाग में भी BJP जो है इंडिया नेशनल कॉंग्रेस को मात देती वी 60 बजार में नजर आ रही है अन्या की बात करूँ तो अन्या भी एक सीट जो है वो दिखा रही है अब कमेट बॉक्स में अपनी राय दीजेगा आपके अनुशार आप जिस जिले से हैं जिस संभाग से हैं आपके अनुशार आपके छेतर में कितनी सीटे किस पार्टी को मिल रही है और इस सटा बजार से आप कितनी पूरण तेस सहमत है या नहीं है क्योंकि ये सत्रों के हवाले से ये कबरे आई है आपको ये कबर कैसे लगी कमेट बॉक्स में अपनी राय दीजेगा और अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन का बटन दबाएं आज के लिए बसे इतना ही जाहिंद वंदे मातरम